नमस्ति दूस्तों कैसे हो स्वागत आप सभी का पाल वर्ड के ब्रैंड न्य एपिसोड में आज के एपिसोड में अपन पदला लेंगे इस पतमाश अनुपिस से कि इसने हमें जो पीटा है ने लास्ट एपिसोड में तुमने देखा यह होगा यार मेरे वुंपू को वन शॉट किया था इसमें अड मैंने तुम से पूछा था कि मैं कौन से उपी पाल का यूज करूंगा इसको हराने के लिए मुझे बहुत ही स्ट्रॉंग भाटर टाइप पाल चाहिए होगा एंड गाइस कैस्वाइट मैं किसको पकड़ रहा हूं वह तो आगे वीडियों पर अचले बाट अगर वह भी कुछ नहीं कर पाया तो हो गया या फिर मेरे को लेवल अप करके आना होगा क्योंकि गाइस तुम लोग देख सकते हो मैं अब पोटी लेवल तक भी नहीं पहुंचाओं और मेरे पास भी अतने लेवल के नहीं है एंड सो लेट तरिवेंज आर्क वेगेंगेंग इंड सुपर स्ट्रॉंग वाटर टाइप बास पाल को हराने के लिए मुझे सुपर स्ट्रॉंग एलेक्रिक टाइप पास चाहिए होंगे जिनको मैंने पहले ही अपने पाटि में अड से निया देख सकते हो तक पैल horrtी ट्रैगें ओधार शैसिस के पास तो लेजटर्ट सेव नहीं थ्याइ brought to exam समझ सकते हो श्रॉंग इनिस guidance भाए मुसांडा हो थे ऐस वरूर्चिक टाइप मॉनом हो आडर ये रहा अलेक्रिक ट्रैगेंगन जो कि बिल्कुल कोई भी आंगल से ड्राइगन नहीं दिखता है गैस डाइनसौर लगता है और जैसा मैं करता हूं वैसा यह खलता है एंड इसको तो तुम लोग भूली नहीं सकते भाई इस पॉल्ट यह भी बहुत स्टॉंग पाल है और प्यस के लिए भी बहुत क्या बुल बाई अपना को ज्यादा ही एंगरी वाला वाई अभी लड़ रहा है तो चलो देखते हैं स्ट्रॉंगेस्ट आलफा बॉस वाटरफाल और फो कोई और नहीं का चार्मन टाइड का नार्मल वर्जन हमारे पास चार्मन टाइड इंगनिस है पहले से बट उसका नार्मल वर् यह दखो अपना पांडा वाई क्या नहीं कर सकता है यह मस लगता यार मेरे को देखता तो जबकि यह फ्लाइंग मॉंड है भी नहीं बट फिर भी थोड़ा मॉड़ा उड़ सकता है नाइस और इसका ग्रेनेट वर्जन तो तुम लोग देखे यह बोले तो ग्रेनेट इसी बैंड बजाएंगे ना हम लोग भाई फुल जाएंगा यह वाटर टाइप दिखने रहा है इसी लेक में रहता है यहां पर सर्फेंट मेरे को दिखना है बीच में क्लिया वाया लोकेशन तो आसम है कि इस बार फुली प्रिपेर्ड होके भी आया वो पिंक वाले बॉल मेरे पास जिनका नाम ही मैं पूलिया गाइस देख रहे हुदर कौन है अरे बापरे यह कुछ ज्यादा ही बड़ा नहीं दिख रहा है लोको रोको चुपके से देखते हैं बाई औरे पैंडा अला मत कर आरे बापरे एंपररर आफ दसी यह लोग मेरी तरफ से एक तौपार अरे बापरे कैसी बैंड बजी हाहा और एक ले ओ वाई यह पैंडा बड़ा अनॉइंग है अरे अरे पेड़ को नहीं मारना था और यह क्या मैं गलत मूप माद या कमान कमान डॉज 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 वो अटैक कर रहा है अरे लेक्टिट टाइब टाइक वाव बाई बाई ब आपर यह क्या हाइड्रोप अटाइक था भाई पीड को भी चीपते ही लागा मेरे को और यह प्रीज बोल्ट कितने का डाम जे रहा है वैसा तक रहा है था तक्या था इस भॉट्वड तो डामेज दी रहा है बटाइगे सब इतना ही डामेज दे पाई है क्योंकि अपना ग यह थोड़ा ज्यादा डामेज दे रहा है नाइस नाइस एट नाइन नाइन वह सब ठीक है इन बहुत पाल का चार अजाद इतना एच्पी क्यों राता है यह जो इसको डॉट्च कर लिया एंड फिप्टी फिप्टी पोड अरे नाइस भाई रिलाक्स वरस लग्स डामेज मतलब उसके कुल कोई अटाक्स में स्टेटिस कंडिशन लग जाता है तो वह ज्यादा डामेज देता है ओके-ओके अपना रिलक्स वरस लग्स भी पिट रहा है यह बर्न कंडिशन कैसे इस पर आ रहा हूं अच्छा ड्राइगन ब्रेथ में आ रहा होगा एंड या यह जो इसका साइज देख के मैं फैन हो गया वाई बहुत ही बड़ा है एंड मैं कंपैर करना चाहता हूं यह मैंने जो नॉर्मल वाला जार्मन टाइडिक निस पकड़ा है इसकी साइज में कितना बड़ा और अब लेजंडरी ट्रैगन और सक की बारी जो कि लेजंडरी है ने ले सब्सक्राइब कर सकता है ओके बस बस ज्यादा मुवत फाट नहीं लगता मेरे को तेरे से समझा क्योंकि बीच में पेड़ा इससे एक दो अटाइक से डॉच करी होंगा चलो अब ही ना इट किया है और सब्सक्राइब बना के आना था यह सालड से तो वर्क स्वीड बड़ अब के चलो वागो वाई मानना पड़ेगा यार यह पेड़ा में बहुत बचा रहा है देख रहे हैं उसके अटाइक से टैंक कर ले रहा है बस वह है बागी अटाइक्स तो मैंने जेवर ला ओके और सब्सक्राइब दो इट वाइड दे भाई तू तो खाली पानी मता है र जो बगल दो मेरे को मार रहा है रखता है इस चार्मन टाइक को चम्चे यह वरना यह इसी को अटाक करते हैं क्योंकि मैंने देखा है बहुत से पाल एक दूसरी को ौटाक करते है बटिस और इस बार तुमने नोटिस किया होगा तो मेरे पास एक अलग टाइप का शॉर्ट गैन है जिसको मैंने इस्पेशली इन अनुपिस और इस चॉर्मन टाइट के लिए बनाया है अब तो इधर आ गया बाई बागो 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 एक सारस के लिए लगता है पेड़े पेड़े पास पानी में नहीं नहीं सकते हैं तेख रहो यार उसका इंटेंस टेर कैसा पीचा कर रहा है बहुत डेंजरूरस लुक है बट मेरे को टैर नहीं लग रहा है क्योंकि अपने पास की बहुत सारे उपी पास है बस वह यह थोड़े थोड़े करके डामेज देरें कोई नहीं कि मैं ट्राइब करूंग इसको फिप्टी परसंट में ले क्या हूं फिर एक दो बाल्स फेक्टी देखते हैं पिंक बाल्स बोले तो अल्ट्रा स्पियर बाल्स वन परसंट का प्रेट दिखा रहा है कमांड कमांड स्टन करो लेक्टी फाइप परसंट हो गया पर्स ट्राइब इतने लगई तो नहीं होंगे कि फर्स ट्राइब प्रोवट तो हैल यार और यह देखो यार उसका पैसिव लॉर्ड ऑफ देशी बाय अफ पिटिंग टाइटल पर जार्म टाइट और प्रीशेस ट्राइगन स्टोंस मिलें पाफ सारे नाइस यार लूट तो है भी मिला वाई हाँ फाइनली अब चौर्मन टाइट हमारे पास है और अनुबिस अब तो किया वाई को सब चीज में बट देखेंगे क्या होता इतना भी वेकूफ नहीं हो कि सिर्फ ज लेके भाई अनुबिस से बढ़ने के ले जाओ सो गाइज अपने एक प्रॉपर वाटर टाइप और ग्रास टाइप लाइनप बनाएंग क्योंकि वह ग्राउंड और रॉप टाइप पिछले बास से वाटर टाइप यह सा भी लेके जाता सो रुको थोड़ी देर मैं तुरं अनुबर दिखा देता हूं अल्मोस्ट नाइंटी शायद था याद नहीं आ रहा है मेरे को ओके लेट सी नाइंटी ओ भाई अनुबिस से उपर जस्ट वन जोर्मन टाइप नाइस यार अनुबिस अब तो तो गया भाई ट्रागन वाटर ट्राइगन दी ओके सो बाहर आज मेरे को थोड़ा छोटा छोटा तो नहीं बोलूँगा बठाए सीरियसले आप तो यूज है यूज ओके यह मेरे जॉर्मन टाइट से कंपैर में कैसा लगता है बट उससे पहले गाई देख क्या बहुत थमनेट वाला शॉट ले रहे रहे हैं लेट सी यह एक रहे हैं क्या सबसे पहले तो उनका स्टैट्स भी अच्छा होता है उनके पास बहुत अच्छे अच्छे पैसिप्स होते हैं पैसे की लॉट अव्दस ही यह सब और साथी में का साइज भी बहुत बढ़ा होता है और सो इस हाई टाइम तो सी माई लाइन वोले तो अपन कौन-कौन से पाल यूस करने वाले हैं नोबिस को डिपेट करने के लिए अरे जॉर्मन टाइड वो तो नीचे ही चला गया देख सकते हो जॉर्मन टाइड है इसके पास मुव्स पाई डामज देख रहे हो हाइड्र लेजर हाइड्रो कैनन की तरह है रहा है रहा है रहा है रहा है यह बता रहा है यह अच्छा घासा दोएगा नोबिस को देखना और इसको तुम लोग भूल गया है इसके पास थोड़े कम डैमेजिंग मुब्स है बट ग्रास टाइप है सो मैं इसको ले जा रहा हूँ और इसके पास वराइटी ओप मुव्स भी है लाइक वाटर एंड ग्रास टाइप भी है सो यह सर्वाइब कर लेगा और इसको तो तुम जानते है यह हमारा और सबसे और यह हां एक चीज में तो चेक करना भूली गया मुझे देखना था अपनी जॉर्मन टाइट का साइज इन नॉर्मल जॉर्मन टाइट से ओके ओके लेट सी काईस वो इस तो पिगर वन ऐसा पता है मेरा वाला बड़ा होगा बड़ कितना बड़ा है वो देखना होगी कि लेट सी इतना बड़ा है यह अलो गाइस मेरी आखे तो थीक है ना तो बच्चा लग रहा है वाई उधर वला जॉर्मन टाइट फाई आलफा बॉस पार्स का साइज अलगी लेवल का है वाई तो पूरा बेस उतना बड़ा लग रहा है कि अद नाव गाइस फाइनली इस रिवेंज टाइम आज अनुबिस तो नहीं बचेगा क्योंकि आज मैं फुल ऑन एक्दम एक्शन टैक्ट वाली टीम लेकर आ रहा हूं लेट सी क्या होता है गाइस क्योंकि यह फर्स्ट ट्राइए यह लाइन आप योज करके और मैं ऐसे वीडियो बनाना पसंद करता हूं फर्स्ट प्राइस वाले रहा हूं इस बार अपन एंट्री तो एक दम्दमाकेदार वाली कर रहे थे एंड इस बार में कुछ अलगी च श्टाचू देखा है नहीं भाई यह किसने वनाया वई यह तो लिटरली लेजंड है अनुबिस यहां गाजन ऑफ दी डार्शन या गाजन ऑफ दी इस पिंग स्ट्याचू यह लिटरली अट यहां कौन अंडा देगे क्या वाई यह तो कॉमेडे की जिस पाल ने भी यह ब नाइस अब तो इसको पकड़ने मौर हाइप हो गया हूं यह पोकीबॉन कुछ साधा इस पर शाला ओके अरे यार इतने उपर से फेका हूं पॉल डेमज पढ़ता ना तो तब तो पोपट हो जाता खैर कोई ना जाता हूं उच्छे से नहीं पेका तो यह तीर पहुंच नह है अरे इतने तीर लग रहा है ओके अभी लगा हो देखो अल्टा इंस्टेंट हो डॉन आजा आजा इधर है और मैं तो स्ट्राइट करूंगा इन दोनों को लड़वाँ और देखो आरे अभी पैट करने का टाइम नहीं है ओके इनका फाइट देखेंगे अपन और अपन यहां पर चड़ते हैं मेरे को टैक कर रहा है चलो बच गया एकदम बॉस की तरह मैं यहां से देखोंगा भी और तो-तीर भी माल दूंगा और यह क्या वाइट नहीं हो रही है लगता है स्टैचु के सामने यह नहीं लड़ेगा वाइख है मेरे को भी बैटल फेल्ट में उ टॉंट कर रहा है देख रहे हो जाला तुल ज्यादा है कॉंट्विडेंट हो पिछले मैच देबाद कोई-णा अपना ड्रागन देख रहा है तेरीक द्धोए का बई रुपड़ाज और अरे यार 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 यह यह पीडों में अटाक ही ने कर पारा है यह सब जो थोड़ा इ क्यां कोई तैक्ट कर रहा है वह मैं सोच रहा हॉं कि सब्सक्राइब तो दिक्कत होजाएगी यार इतना मैनत कि अपगड़का है लगता है यह अनूबी स्काइज फुल सीरियस मूड में क्योंकि बिछले एपिसोड में कम से कम कुछ तो डामेज दे रहे तो यह हमें इतना गंदा तो नहीं पिट रहा था बड़ कोई नहीं इस बार बीना पकड़े तो मैं नहीं जाहूंगा तो थोड़ा इसको तीर मारते ह देगा और नाइस ऐसे फ्रीज करें हाँ कैसा लगा ओके डॉट डॉट इसको मैं अपना ट्रम कार्ड मान रहा हूं चलो देखते हैं यह क्या कर पाता हूँ हाइली एफेक्टिव नाइस ओ भाई अभी ने टामेज दिया उसने यह पाल चलेगा और कुछ अटैक्स भी टैं किट मत दिखा उसको अटैक करो कर ले टांट कर ले बट तो अपना एच्पी पी दे करने वे इसका इस पी गिन रहा है बट को बहुत जादा ही दी रहे किर रहा है यह वूंपो बोट है नहीं है जो उसको अच्छा डैमेज दे पार रहा है कंटीनुर स्टाइब कोई ना औ इसका ना मैं डबल बैर शॉट गैन वन पनका डैमेज एडशाट में इनका डामेज भाई बहुत कम डैमेज फट कोई ना इट अनौ अ हां कैसा लगा ओ भाई यूरे पीछे पढ़िया भागो बागो आप चलो डॉट के लिया बाइब बाई जिए इतना ओपी फाइट चल और मैं और त्राइज नहीं करना चाहता हूं फस्ट राइम ही पकड़ना जाता हूं अभी ने पढ़ा है इसको हईड्रो क्या ना ले जोगी मुफ कर ना में है ओ हाँ जाए बस इसके अटैक्स उस टाइप पे क्या बोले नहीं है कि उसको हीट करें बोले तो अनुबिस कु भागो भागो यह मुफ बन शॉट करता है वाइस देख सकते हो जॉर्वन टाइट को कितना डामेज दिया हो क्यों के टांट कर लो पीछे से यह ना पड़ाया लेकिन बहुत कम डामेज पड़रा इसमें और मैं अभी नोटिस कर रहा हूं इसको वाटर टाइब अटाइक लगता है मेरे को यहां का टाइप एडवांटेज चार्ट चेक करना होगा बट कोईना ट्राइक करते हैं 0.20 परसेंट वाई 50 परसेंट में जादा दिखा रहा था है कोईना मेरे पास बहुत सारे अल्ट्रा बाल्स है पकड़ी लोना और अब भीज़ते हैं इस ट्राइप स इसको देखते हैं यह क्या कर पाता है वह जा कर रहा है वह यह तो इसके पास प्रापिंग वाला मुंगा अच्छा नहीं इस मोटू वूंफू बोटन का इस अच्छा है ओके यह फेक हां और यह क्या है भाई लगता है इसका इच्पी मेरे को और गिरा ना होगा वाई वाई यह मुव चलो डॉज करवा दिया एंड गाइस क्या लगता है तुम लोग को क्या मैं इस को पगड़ पाऊंगा इस सेकेंड ट्राइम मुझे तो थोड़ा कम चांस लाग रहा है बट मैं होप नहीं होता हू अब देखते हैं अभी पास सारे पास सिंदा और उनको फूड खिलाऊंगा तो वह आटमेटिक लिए रिकार वह सकते हैं बस थोड़ टाइम लगेगा एंड अब देखते हैं अभी जीरो पॉइंट पर ही है ओके अरे शिंदा खड़ा रहा है यार अभी भी फेक दे रहा है बहुत इसको डामेज देना पड़े यहां आइटेंग के नीचे लाना पड़ेगा खैर को इना अज़ार्मान टाइटिक में बजाद है इसको इलेक्टिक थाइप अटाइक ग्राउंड टाइब इसको जादा डावज नहीं पोड़ेंगा तो बागो यहां से मेरे पास यह इसके बाद साइट से लेजेंडरी स्पियर आता है सो काइंड ऑफ अपन सेकेंड हाइस पीहर पेर इसका अरे यह क्या था वैं उसको मैं क्या बोलू आयन टेल अटाइक का मुव वाई है तो कि मैस यार इसके बड़े साइज होने का कुछ तो फाइदा है भई कि इसकी मुव्स कर लेते हैं अपना देते हैं अट अशन है मेरे को इस फाल को पीटने पर पता चला है कि मैं थोड़े स्टेटस कंडेशन वाले पास लेकिया आता ना जिनी पर पॉईजन यह सब का कर लेना देना नहीं बट वही है कि इसको बेसिक अटैक्स की डैमेज कम पढ़ेंगे यह स्पेशल टाइप की लिए कोई ना कर ले कर ले टॉन थोड़े दिर बाद पकड़ के तेरे को टेम करूना फिर पताऊना दो तिन बैट तो जरूर मारूंगा का इसको पकड़ने के बहुत बहुत मैंना भी कर रहा रहे यार जो अब क्या करूं को बात नहीं अब दूसरी इसको भी इसको मैं नोटीस नहीं किया था अभी हाल में मैं अपना पाल डेक बोटाव पाल बॉक्स देख रहा था तब मेरे को मिला यह एंड काइंड औप मेरे को पता चलाई लगता है वह लवल अप काम कर गया क्यों भी यह भाई कर रहा है वहीं बैटल में ऑके टाइस नाइस पास आ गया अभी फी वन परसंट पर ही है वाई मजब यार और थोड़ा नॉइब हो रहा हूं कि भाई इतना टाइम लग रहा ही बास से बैटल करने में समझ रहे हो यहां से मेरे को थोड़ा रिकवर करना होगा उदर चिपता हूं पत्थर के पीछे ओके कमांड दूमांड जल्दी चड़ो भाई अरे यह क्या हो रहा है वाई चड़ भी नहीं पा रहा हूं हाँ फाइन अरे हैर वंपो बोटन ने उसको समाल के रखना है पिटा गये वह न पीछे पड़ा है वाई देख रहे हो पीछे पाल उसको डिस्टब कर रहा फिर भी पड़ा है कोई ना जस्ट बिट मोर गाईज 500 के पास आ गया वान परसेंट रिखा रहा है तेस बास आए तेवन परसेंट और निकल लिए हैर कोई बात नहीं फेकते रहेंगे 174 अल्ट्र लगे तो फेक दूंगा वाई चाहिए मेरे कुए वाई बहुत अनाइक है और बहुत स्क्रांग यह अल्फा बास वाला ओकी ओके अब मेरा शील के लिवेट खतमी हो गया वाई और अटक्स ने टांग कर सकता है तो नौब तू तू स्पम अल्टाइ स्पीर बास लग्स्टी ऐस सेंपर से बास बिर्शल कमया बढ़ो अरे भाई पोड़ा सा भी नहीं बढ़ रहा लेट सी थर्ड ट्राइब ओके थर्टी फाइब डाइब यॉस्स और इसके पास एर्थ एंपरर का अबलेटी है वायर फैनल दोस्तों हमने आलफा बॉस्स को बखाड़ लिए थक गया मैं बट्रुकर को अब भी वीडियो एंड नहीं वाय क्योंकि इस बॉस्स पाल को देखन तो बनता है यार कितना स्ट्रॉंग है कैसे टाइब के सिल्स है इसके पास सब कुछ देखने बट पहले अपने बेस में आ जाते हैं मैं मस्क तो क्या बोलो मेरा अलागी टाइब को फंडा है वाई अपने बेस में आने को स्री स्पॉन ओके वाई वोले तो खुद को मार की और कितर गया हूँ अनुबिस इतने सारे अनुबिस है ना मेरे पास की ओ यह वाला है और टाम टाम गाइज लेट सी स्ट्राट्स अच्छे और मूव्स तीक रहे हो भाई सब हंड्रेड वान ट्विंटी वन फॉर्टी सिर्फ डैमेजिंग मूव्स ग्राउंड्स मांश तो बड़ा होना चाहिए ओके बाहर आओ एंड रही आती है पास के पीछा पड़ी गया बड़ा ही अग्रेसिव नंदा और हाई यह मीरे से बड़ा है गाईस नाइस और इस एपिसोड में इतना ही कैसा लगा तुम्हें फालवर्ट का एपिसोड कमेंट करके ज़रूर बता के लिए और मुझे थोड़ा जशन मनाने तो गाइस थोड़ा डांस पांस कर लेता हूं और बिस्टोड पड़ा रहा हूं हाँ हाँ तब तक के लिए अगले वीडियो में बिलता हूं